आप सभी लोगों ने काफ़ी आंदोलनों के बारे में सुना होगा। आप लोगों ने आज़ादी के बाद देखा होगा जेपी आंदोलन, आप लोगों ने अन्ना आंदोलन के बारे में भी सुना होगा। लेकिन मुझे लगता है कि किसान आंदोलन की जिस तरह से गूंज गांव-गांव तक पहुंच चुकी है, अभी आप लोग पूछ लीजिए कि दिल्ली में क्या चल रहा है, तो बच्चे भी हमारे आके बताने लगते हैं कि किसान आंदोलन चल रहा है, किसान आंदोलन कर रहे हैं। और आप समझ सकते हैं कि किसान आंदोलन को इतनी सरकार की तरफ से मदद भी नहीं मिल रही है। अन्ना आंदोलन को तो आपने देखा है कि इतनी मदद दी जा रही थी, लेकिन फिर भी आप लोग देखिए कि किसान अपने आंदोलन को एक शांतिपूर्ण तरीके से चला रहे हैं और एक बहुत लंबा समय भी हो चुका है। और आज हम लोगों ने पिछली एक क्लास में आपने देखा था कि राकेश टिकैत के बारे में जाना था, यानी कि उनके एक सामान्य जीवन परिचय हम लोगों ने देख लिया था कि उनका बैकग्राउंड क्या है। आज की इस क्लास में हम लोग गुरनाम सिंह चढूनी, इन्हें आप लोग काफ़ी आंदोलन की, किसान आंदोलन की बात होती है तो इनका नाम उभर कर जरूर आता है, क्योंकि आप सभी लोगों ने देखा होगा कि जो हरियाणा है ना, इस आंदोलन को यहाँ से उन्हीं ने ही शुरू किया था और वही दिल्ली तक लेकर आए हैं। और आप लोग देखते हैं कि उनकी काफ़ी पैठ भी है हरियाणा में, कि आपने देखा होगा कि जब भी वो कह देते हैं तो कहीं किस अगर नेताओं का विरोध करना है, आपने देखा होगा कि, कि सीएम साहब को भी नहीं उतरने दिया उन्होंने, सभाएं नहीं करने दे रहे हैं वो किसी भी नेता को, इतना तगड़ा विरोध कर रहे हैं। देखिए ये है आपका हरियाणा, और आप सभी को मालूम होना चाहिए कि इसकी राजधानी चंडीगढ़ है। क्या है? चंडीगढ़ है। और इसकी स्थापना, इसकी गठन हुआ था हरियाणा का 1 नवंबर 1966 को, ठीक है। और आप लोगों को ये भी मालूम होना चाहिए कि विधानसभा सीटें यहाँ 90 सीटें हैं, राज्यसभा सीटें आपकी यहाँ 5 सीटें देखने को मिलेगी, लोकसभा सीटें यहाँ 10 सीटें देखने को मिलेगी, ठीक है। और इससे लगे हुए अगर हम राज्यों की बात करें तो नीचे आपको राजस्थान देखने को मिलेगा, ये आपका उत्तर प्रदेश है, और यहीं आपका नई दिल्ली है, और यहाँ आप देखेंगे हिमाचल प्रदेश और पंजाब, ठीक है। अगर हम गुरनाम सिंह चढूनी की बात करें, और आप समझ रहे हैं कि काफ़ी सक्रिय नेता हैं, वो काफ़ी चर्चा में भी रहते हैं अपने बयानों से, ठीक है। तो ये देख लीजिए उनकी पिक्चर है, किनकी? चढूनी साहब की। इन लोगों की तारीफ तो करनी पड़ेगी कि मतलब आप सोचिए कि कितना साजिशों के बाद बाद भी अपना आंदोलन एक तरह से अहिंसापूर्ण तरीके से चला रहे हैं, और आप समझ सकते हैं कितना आगे ले जा रहे हैं। आप समझिए पूरी गर्मी निकाल दी उन्होंने, ठंड भी निकाल रहे हैं, बरसात भी निकाल दी, और आप देख रहे हैं गर्मी भी कितनी गर्मी पड़ती है दिल्ली में, ठंड भी कितनी पड़ती है, बरसात में क्या हाल होता है।
उसके बाद आप देखेंगे तो इन्हें, इनकी पिक्चर देख लीजिए आप लोग, और देखा भी होगा आप लोगों ने काफी। इनका पूरा नाम है गुरनाम सिंह चढूनी, ठीक है। अगर हम इनके जन्म की बात करें तो 12 जून 1960 को इनका जन्म हुआ था। कब? 12 जून 1960 को, ठीक है। अगर इनके जन्म स्थान की बात करें तो कुरुक्षेत्र हरियाणा में इनका जन्म हुआ था, यानी कि ये हरियाणा के हैं, ठीक है। इनके पिताजी की अगर हम बात करें तो सरदार बंत सिंह इनके पिता का नाम था। क्या? सरदार बंत सिंह। इनकी पत्नी की बात करें तो बलजिंदर कौर इनकी पत्नी है। और आप सभी लोगों को मालूम होगा कि इनकी पत्नी जो बलजिंदर कौर है, इन्होंने लोकसभा चुनाव भी लड़ा था आम आदमी पार्टी के टिकट से, लेकिन हार का मुंह देखना पड़ा था, ठीक है। ऐसा ही आप लोगों ने देखा होगा राकेश टिकैत के मामले में भी देखा होगा, राजनीति में इन लोगों को सफलता नहीं मिली हुई है। और एक बात तो आप लोग भी स्वीकार करेंगे कि राजनेता बनने के लिए आपको पॉली-, पॉलिटिक्स में जाने के लिए कुछ खास क्वालिटी होनी चाहिए। एक तो आप लोगों को झूठ बोलना आना चाहिए और एक तो आपको बेशरम होना चाहिए, तभी आप आगे जा सकते हैं पॉलिटिक्स में, राजनीति में। समझ रहे हैं आप लोग? और ये इन लोगों में क्वालिटी है नहीं है। अगर हम इनके बेटा की बात करें गुरनाम सिंह चढूनी की, तो अर्शदीप इनके, अर्शदीप सिंह इनके बेटे का नाम है, ठीक है, ठीक है। और किसान संगठन की बात करें तो भारतीय किसान यूनियन से जुड़े हुए हैं, ठीक है। ये आपका हरियाणा का एक संगठन है, भारतीय किसान यूनियन। वैसे तो आप देख रहे हैं कि नाम से पता चलता होगा कि देश बड़े, मतलब आप देख सकते हैं राष्ट्रीय स्तर पर है, ठीक है। इनको कई भाषाओं का ज्ञान भी है, जिसमें आप देख सकते हैं कि पंजाबी हो गई, हिंदी हो गई, बागड़ी भी हो गई। मैं अभी देख रहा था कि पश्चिम बंगाल में चुनाव में एक लोग गए हुए थे, तो आप समझ सकते हैं कि इन्हें बंगला, बंगला भाषा भी बोलनी आती है। कई किसान नेता आप देखेंगे बंगला भी बोल रहे थे, तो आप समझ सकते हैं काफी पढ़े लिखे भी हैं। इनकी अगर शिक्षा की बात करें तो माध्यमिक विद्यालय खानेवाल, तहसील शाहाबाद, जिला कुरुक्षेत्र, हरियाणा से इन्होंने शिक्षा प्राप्त की। और देखिए जहां तक इनका सोर्स रहा है, देखिए गूगल से ही मैंने सर्च किए हैं इनके बारे में पॉइंट, ये सभी वहीं से लिए हैं। तो आप समझ सकते हैं कि एक तरह से इनके बारे में जानना, इनकी शिक्षा 10वीं तक ही इन्होंने पढ़ा हुआ है, ठीक है। और राजनीतिक कैरियर की बात करें तो आपको मालूम होना चाहिए कि 2000 एक तरह से 2019 में इन्होंने भी लाडवा विधानसभा से विधानसभा चुनाव लड़ा था निर्दलीय, लेकिन इन्हें भी सफलता नहीं मिली थी, ठीक है। यानी कि राजनीति के क्षेत्र में भी ये हाथ आजमा चुके हैं, तो ये भी आप लोग देख सकते हैं।
और एक तरह से आप कह सकते हैं कि 26 जनवरी के बाद जो राकेश टिकैत का योगदान है, वही आप कह सकते हैं कि किसान आंदोलन में इनका भी उतना ही योगदान है, क्योंकि शुरुआत आप जानते हैं कि हरियाणा से आंदोलन की हुई थी, धीरे धीरे दिल्ली की तरफ बढ़े और आप जान रहे हैं कि अब दिल्ली पर कई महीनों से डटे हुए हैं, तो आप देख सकते हैं। और याद रखिए, अब देखना पड़ेगा, एक तो क्या है कि इस आंदोलन को फैलने का तरीका है कि सोशल मीडिया। आप देख रहे हैं कि गुरनाम सिंह चढूनी को ही ले लीजिए आप लोग, कोई भी सूचना देनी होती है अपने मेन पेज पर आते हैं, फेसबुक पर इनका नाम है गुरनाम सिंह चढूनी के चढूनी के नाम से एक तरह से इनका अकाउंट बना हुआ है, फेसबुक पेज भी है इनका, वहीं ये सूचना दे देते हैं जो भी बोलना होता है। राकेश टिकैत को आप लोग ले लीजिए, वो भी फेसबुक पर एक्टिव है, तो आप लोग देखते रहा करिएगा। और इनकी जीमेल की बात करें तो जीमेल भी आप लोगों को देखने को मिलेगा, B B K U Gurnam Singh at the rate Gmail dot com. अगर आपको ज़रूरत हो किसान आंदोलन में कुछ तो इस पर भी आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो यही कहानी है, मुझे लगता है कि इनके बारे में इतने ही पॉइंट मिले हुए हैं कि इनकी कहाँ के हैं, क्या है, इनके बारे में सामान्य जानकारी। और वैसे आप समझ सकते हैं कि सोशल मीडिया पर इनके बारे में कम ही जानकारी मिल रही है। राकेश टिकैत साहब के बारे में काफ़ी जानकारी मिल चुकी थी, तो उसी हिसाब से आप लोगों को भी बता दिया था, ठीक है। और मुझे लगता है कि कभी-कभी कि किसानों का आप लोगों को हर संभव सपोर्ट करना चाहिए, क्योंकि आप समझ सकते हैं कि एक तरह से आप समझिए कि एक तरफ आप देख रहे हैं कि बॉर्डर पर एक तरह से हमारे जवान लगे हुए हैं, वो हमारी रक्षा कर रहे हैं बाहरी दुश्मनों से, और आप देखते हैं कि एक फसल अगर ये लोग ना दें तो हम क्या खाएं, हमारे पास दूसरा विकल्प नहीं होगा। हम नेताओं की गुलामी करें ना करें, इन नेताओं के बिना हम लोग रह सकते हैं, लेकिन किसानों के बिना मुझे नहीं लगता है कि संभव है। और हमारे देश में आप देख सकते हैं कि किसानों की हालत जो जितनी बुरी है, मुझे नहीं लगता है किसी वर्ग की होगी। आए दिन आप लोग सुनते रहते हैं कि यहाँ सुसाइड किया हुआ है, इतने किसानों ने सुसाइड किया हुआ है, तो आप समझ सकते हैं क्या स्थिति रहती है। और आप समझिए कि उनकी मांगे, मुझे लगता है कि कुछ तो मांगे जायज हैं। मैं मानता हूं कि तीन एक कानून आए हुए हैं, इनसे फायदे हो सकते हैं, लेकिन आप समझिए कि आप किसी के लिए कोई कानून बना रहे हैं और आप उन कानून के फायदे नहीं समझा पा रहे हैं, तो मुझे लगता है कि वापस ले लेना चाहिए। कई किसानों की डेथ भी हो चुकी है, आप सभी जानते हैं। और आप समझिए कि दो चार बातें मुझे भी अच्छी लगी इन लोगों की। एक तो आप समझिए कि न्यूनतम समर्थन मूल्य मिलना चाहिए, क्योंकि अभी आप देखते हैं कि आपके गांव का जो मुखिया होता है, यानी कि जिसे आप लोग मुखिया कहते हैं, जिसे कहीं आप लोग एक तरह से व्यापारी कहते हैं, सेठ जी कहते हैं, आप उस, आपने देखा होगा कि वो मनमर्जी आपकी फसल खरीदता है। अगर आप समझ सकते हैं कि उसका सरकारी रेट आपका बीस रुपये है, तो सेठ जी आपके दस बारह पंद्रह रुपये में खरीद लेते हैं। तो कम से कम कोई ऐसा नियम कानून तो होना चाहिए।
कि इससे कम पर अगर कोई भी फसल खरीदता है तो उसे कुछ सजा भी होगा, दंड भी मिलेगा, अगर ऐसी कोई हरकत करता है कोई व्यक्ति। तो इस नियम की, इस ये कानून बनना चाहिए। मैं भी पूरी तरह से इसमें सपोर्ट में हूँ। दूसरी बात आती है, आप समझिए कि जो आप देखते हैं कि जो कॉन्टेक्ट फार्मिंग होती है, कॉन्टेक्ट पर फार्मिंग, यानी कि मान लीजिए कि मैंने कहा कि आप लोगों से कि आप लोग आलू उगाइए, और आप समझिए कि आलू मैंने कॉन्टेक्ट तो आप लोगों से कर लिया, लेकिन आप समझ सकते हैं कि बाजार में अगर आलू की, आलू अधिक आ जाता है, आलू का उत्पादन अधिक हो जाता है उस साल, और मैंने आपसे कांटेक्ट किया था दस रुपये किलो और मुझे आलू मिल रहा है बाजार में दो रुपये किलो, तो मैं आपसे क्यों खरीदूंगा, मैं तो अपना फायदा देखूंगा ना। तो यहाँ आप समझ सकते हैं कि किसानों की क्या हालत होगी, समझ रहे हैं आप लोग। तो यहाँ एक तरह से अंग्रेजों का समय आ जाएगा याद। और एक दूसरा आप समझ सकते हैं कि, कि ये किसानों के लिए ही नुकसानदायक नहीं है एक कानून, हम आपके लिए भी है। आप समझते हैं कि अभी आप देखते हैं बीस रुपए किलो आपको गेहूं आराम से मिल जाता है, सत्रह अठारह बीस रुपए किलो आराम से। और आप समझिए कि ये गेहूं अगर कोई प्राइवेट हाथों में जाता है और वो आटा बनाकर आप तक भेजते हैं, तो आप समझिए वही आटा हमें चालीस से पचास रुपए किलो मिलेगा। आप लोग जानते भी तो हैं, अभी आप लोग प्राइवेट किसी भी कंपनी का आटा खरीदिए, अभी एक आटा चक्की पर आप लोग जाइए, पच्चीस से तीस रुपए किलो आराम से मिल जाएगा, पच्चीस रुपए किलो बहुत से बहुत। और अभी आप लोग कोई पैकेट में लीजिए किसी कंपनी का, वही आपको पचास रुपए किलो मिलेगा। तो कुछ ये बातें ऐसी हैं कि मुझे लगता है कि सही बातें भी हैं इनकी, ठीक है। तो आप लोग सपोर्ट करते रहा करिएगा। यही दो लोग तो हैं, एक तो किसान, एक जवान, जिनकी हालत भी बुरी है और जो हमारी रक्षा भी कर रहे हैं, ठीक है। तो यही कहानी है आपके गुरनाम सिंह चढूनी साहब की। इनके बारे में ज़्यादा पॉइंट हैं भी नहीं है, इस आंदोलन के कारण ही ये उभर के आए हुए हैं।